इस वक्त जो हम जो मौजूद हैं पंडित जी के साथ मौजूद हैं और पंडित जी काफ़ी लंबे समय से यहाँ पर जो ये पितृपक्ष का जो मेला लगा हुआ है इसका संचालन में सहयोग है पंडित जी का। तो पंडित जी ये जो मेला लगता है यहाँ हर साल काफ़ी संख्या में हम देखते हैं कि लाखों संख्या में लोग यहाँ पहुँचते हैं।
जी।
तो आप मतलब कब से ये सब चीज़ें जो है संचालक में हैं?
ये संचालक तो ऐसा है कि ये हमारे बुजुर्गों से ही चला आ रहा है। जब हमारा ऐसा हिस्ट्री है कि हम लोग जब यहाँ ब्रह्मा जी ने जब गयासुर को दबाया गया है तो उस समय ग्यारह गोत्रीय साथ में माने धर्मपत्नी के साथ में यहाँ उत्पन्न किए हैं। जब ब्रह्मा जी ने यज्ञ किया है तो इनसे कोई भी ब्राह्मण दक्षिणा लेने के लिए तैयार नहीं हुआ है। तो वो फिर कुशे को इन्होंने ब्राह्मण की उत्पत्ति की है ब्रह्मा जी ने, और उसी समय से चला आ रहा है कि जो भी यहाँ का दान दक्षिणा का अधिकारी हैं वही ग्यारह को जो उन्होंने सपत्नी उत्पन्न किया था उसी से आज अभी डेढ़ दो सौ घर हम लोग पंडे हैं। वही पंडा समाज ये कारभार संभाल रहे हैं यात्रियों का।
बाहर का बाहर का कोई पंडित इसमें नहीं आया।
बाहर का कोई पंडित नहीं है। बाहर का पंडित वही आते हैं जो हम लोग के अंतर्गत पिंडदान कराते हैं, लेकिन जो दान का अधिकारी मुख्यतः है वो तीर्थ पुरोहित होते हैं। पंडा जी जो लोग हैं जो तीर्थ पुरोहित के नाम से जाने जाते हैं वही लेते हैं।
पंडित जी एक चीज़ यहाँ पे जो विष्णुपद जी का जो मंदिर है उसकी बहुत मान्यता है, उसके बारे में थोड़ा बताइए।
हाँ हाँ। ऐसा है कि एक राक्षस हुआ है गयासुर, जो त्रिपुरासुर का लड़का था। तो त्रिपुरासुर को जब देवासुर संग्राम हुआ है तो उसमें वो मारा गया है। तो उस समय ये छोटा था, तो शुक्राचार्य राक्षसों के गुरु हुए। तो इसको इनको कहा कि भाई तुमको तुम्हारे पिता को इन्होंने वध किया है तो तुमको फर्ज बनता है कि उसका बदला लें। तो कहें कि भाई हमारे पिताजी तो इतना पराक्रमी थे, उनको तो वध हो गया और आप हमें भी, लेकिन आप गुरुदेव हैं, जो आप कहेंगे सो मैं मानूंगा। कहीं नहीं, ऐसे नहीं, तुम पहले तपस्या करो। तो गयासुर ने दस हजार वर्ष अंगूठे के बल पर खड़ा होकर के तपस्या किया है। वो पर्वत है, उसका नाम है कोलाहल पर्वत। उसको आज कोलेश्वरी के नाम से भी जानते हैं, जो कि अब झारखंड में पड़ गया। तो वहाँ उसने तपस्या किया है। जब तपस्या उसकी पूरी होने वाली है तब वहाँ से लोगों को खड़बली में थी कि भाई देवताओं को कि गयासुर इतना तपस्या कर रहा है, ब्रह्मा जी ने पितामह ने क्या इसको वरदान दे देंगे जो हम लोग को अनिष्ट होगा।
तो ब्रह्मा जी के पास गए हैं देवता लोग, तो कहा कि भाई हमारे अधिकार का चीज़ नहीं है, वो कर्म फल है उसका, और उसका कर्म फल का फल मिलेगा, जो मांगेगा उसको मिलेगा। तो इसके लिए आप माता सरस्वती के पास, बुद्धि के मालिक और जिह्वा के मालिक माता सरस्वती हैं, उनके पास जाइए। तो वहाँ गए हैं तो उन्होंने उनसे निवेदन किया है देवताओं ने कि ऐसी ऐसी बात। तो उन्होंने कहा है कि ठीक है, जब वहाँ आएंगे वो वरदान देने तो हम उसकी बुद्धि फेर लेंगे। तब उन्होंने कहा है कि, तो उन्होंने कहा था कि जो देवों का इंद्र, इंद्रलोक है उस पर हमारा कब्जा हो, इनको मशवरा गुरुदेव के तरफ से था गयासुर को, और तुम अमर हो जाओगे, इसका वरदान लेना। इस तरह से जब वो आए हैं तो जब ब्रह्मा जी इसकी तपस्या पूरी हुई है, ब्रह्मा जी आए हैं, पूछे हैं कि भाई तुम्हारा क्या वरदान मांग रहे हो, किस लिए इतना तपस्या कर रहे हो? तो गयासुर ने कहा है कि भाई हम तो मांगने के उसको इंद्रलोक, उसने माना कि हमारा शरीर इतना पवित्र हो कि हमारे ऊपर जो भी कोई शरीर को छू ले, स्पर्श कर ले तो मुक्ति मिल जाए। समझ गए?
हाँ, तो पंडित जी एक चीज़ की ये जो यहाँ पे पिंडदान की जो परंपरा है तो बहुत बड़े-बड़े लोग भी यहाँ पहुँचते हैं, हर साल इस तरीके से आपको देखने को मिलता है।
हाँ, तो उसी समय से जब इसके ऊपर हुआ जो उसने मांगा और हम अमर हो, हमारी मौत नहीं हो, तब जो कोई भी कुकर्म करे सुकर्म करे, गयासुर के पार उसको स्पर्श करके वो मुक्ति पाले। तो फिर भगवान में हुआ कि भाई देवताओं में एक समझ लीजिए मीटिंग हुई कि भाई हम लोगों की जो परंपरा है कर्मानुसार अपने कर्म योनि, योनि से बनना पड़ता है, चौरासी लाख योनियों में भटकना पड़ता है, लेकिन इन्होंने ऐसा नहीं हो रहा है, कोई कुकर्म करे गयासुर को स्पर्श करेंगे मुक्ति पालेंगे। तो कहा कि बहुत अन्याय हो रहा है पृथ्वी लोक पर, कहीं की तब कहीं इससे युद्ध करने से तो हम लोग पाएंगे नहीं, क्योंकि ये अमर है, मरेगा नहीं। तब फिर पितामह के पास, ब्रह्म पितामह के पास, ब्रह्मा जी के पास गए हैं, कहीं के ऐसे ऐसी। तो हमें क्या कहते हैं कि आप उसके शरीर को मांगिए कि हम तेरे ऊपर जग करेंगे। तब उनके ऊपर ये ब्रह्मा जी आया कि गयासुर तेरा शरीर बहुत पवित्र है, तेरे ऊपर मैं जग करूंगा।
अच्छा,
तो ब्रह्मा जी कहें कि ठीक है, ब्रह्मा जी से आपका जो है दिया हुआ और आप ही मांग रहे हैं तो आपके लिए हमारा शरीर अर्पण दे देते हैं, अर्पण है, लेकिन हमारा शरीर हाड़ मांस का है, जल जाएगा कि नहीं, तेरे ऊपर मैं धर्मशिला पर्वत रख
अच्छा,
और तेरे ऊपर जग करूंगा, तेरा शरीर को कोई क्षति नहीं होगा।
जब वो तैयार हो गया है तो ब्रह्मा जी ने जग स्वरूप प्रारंभ किया है। जग प्रारंभ किया है तो गयासुर लेटा हुआ है, उसके ऊपर धर्मशिला पर्वत रखी हुई है, जग प्रारंभ हो गया, सब समाप्ति होने पर है तो देवताओं को उन्होंने आवाहन किया है, सभी तीर्थों को आवाहन किया है। तो यहाँ इसीलिए उसको बड़े-बड़े पहाड़ों से उसको चापा गया। ये सब जितने पहाड़ आप गया के आसपास देख रहे हैं, देख रहे हैं, सब पहाड़ी से गया जी हमारी घिरी हुई है, तो उसको चापा गया है।
देख रहे हैं,
और पृथ्वी से आग्रह किया गया है कि आप इसको नीचे थल्ले से इसको जकड़ लो, तो पृथ्वी ने उसको पकड़ा है। तो गयासुर ने आवाज़ लगाया है कि महाराज ऐसी क्या बात है कि जब आप जग प्रारंभ किया तब नहीं, बीच में नहीं, अब जब इस जग समाप्ति पर है तो हमारा शरीर में भार पड़ रहा है, क्यों ऐसा हो रहा है? तब भगवान विष्णु आए हैं, इसको दाहिने पैर से दबाए हैं, धर्मशिला पर्वत पर दाहिना पैर रखे हैं और कहा है कि अब गयासुर तुम उठ नहीं पाएगा, तो ये ऊपर मैं तीनों लोक का भार लेकर के गया गजाधर नाथ खड़ा हूँ। तब कहें कि तो हमारा माने इसमें क्या दोष था कि जो हमें आप लोगों ने ये छल से दबाया? कहें कि नहीं, तेरे ऊपर जो भी कोई भी कुकर्म करता था उसको मुक्ति मिल जाती थी, तो ये हमारे नियम से खिलाफ था, इसलिए मैंने तुमको दबाया। कि हम तो लोगों को भलाई कर रहे हैं, लेकिन भलाई आज भी होगा, कैसे होगा? तो किसी के भी नाम से जो आत्मा है, किसी भी आत्मा के नाम से आप यहाँ जिसके भी नाम से पिंडदान दिया जाएगा उसकी मुक्ति मिलेगी। तब से पिंडदान की सिलसिला परंपरा चली, तब से लोग पिंडदान दे रहे हैं।
परंपरा यहाँ।
तो कहा कि ठीक है, तो रोज एक पिंड होनी चाहिए
अच्छा,
और रोज एक मुंड मिलना चाहिए, क्योंकि मैं राक्षस हूँ, मैं अभक्ष खाता हूँ, अभक्ष भोजन करता हूँ। तो लाश यहाँ चौबीस घंटा जलते रहता है, बगल में श्मशान घाट, जो कि रात के बारह बजे भी यहाँ लाशें आती हैं और जलती हैं, तो लाश भी जलती है।
हाँ पीछे देखा हमने शमशान घाट
आज कोरोना हुआ तो एक भी यात्री नहीं आए, तो लोग ये जो हमारे पंडा समाज है, जो पुरोहिताई का जिनके पास अधिकार है, पारा पारी हम लोगों ने वहाँ जा करके पिंडदान करते गए ताकि वो नागा नहीं हो। और श्मशान में पुतले ऐसा भी कि एक दो बार हुआ, समय निकला कोरोना के समय में कि उस दिन लाश नहीं आई है, तो वहाँ कूसे को पुतला बना करके और उसको ज, जलाया गया।
पुतला बना के
तो ऐसा भी हुआ है, उसकी मान्यता को रखा गया है गयासुर जो मांगा था उसकी, तो तब से पिंडदान की चली है प्रथा।
हम्म
तो उस समय जब जग हुआ तो उस समय सभी पंडितों को बुलाया गया जो भी उस समय था कि भाई अब जग हुआ है तो जग के बाद ब्राह्मण को दक्षिणा के बिना जग पूरा नहीं होता, तो इसके लिए कोई ब्राह्मण उनसे दक्षिणा लेने के लिए नहीं था कि हम आपसे ब्रह्मा जी से कैसे दक्षिणा लें।
पूरा नहीं होता। हाँ,
तब वही हम लोगों की उत्पत्ति हुई है, तब से हमारी परंपरा ये पुरोहिताई की चली आई है।
फिर समय अनुसार बदलते गया है, आपस में लोग क्षेत्रीय इलाके को बांटकर अपनी सुविधा के अनुसार रखे हुए हैं, तो सब हम लोग चला रहे हैं।
सुविधा सारी रहती है सर यहाँ, मतलब हम देख रहे हैं।
हाँ, करीब करीब जहाँ तक हो सकता है, लेकिन <laughs> अब समझिए कि ओवर समय के अनुसार भीड़ें हो जाती है तो थोड़ा सा तो लोगों को परेशानी होती है, लेकिन हम लोग के तरफ से जहाँ तक होता है, प्रोताई के तरफ से हम लोग तो असुविधा नहीं जानना चाहते हैं कि भाई कोई भी व्यक्ति जहाँ से भी आए, जैसा भी हो, अमीर हो गरीब हो, सबको समान दृष्टिकोण से देखा जाता है, सबको सुविधा समय अनुसार दिया जाता है।
पंडित जी, ये जो हम ये घर देख रहे हैं जहाँ आप ये रहते हैं, कितना पुराना होगा?
जी, ये दो अढ़ाई सौ साल इसमें आठवां नौवां पीढ़ी हमारा चल रहा है।
अच्छा,
हाँ
दो ढाई सौ साल पुराना घर है।
हाँ, दो अढ़ाई सौ साल पुराना, कोई लेख तो है नहीं, लेकिन दो अढ़ाई सौ आठवां नौवां पीढ़ी हमारी चल रही है।
हाँ हाँ। पंडित जी, एक चीज़ यहाँ पे एक जानकारी और बताइए, ये जो फल्गु नदी है इसमें इसका क्या महत्व है, मतलब इस पिंडदान को लेकर?
जब यहाँ पिंडदान करने के लिए सीता माता, भगवान राम और लक्ष्मण जी आए हैं तो वनवासी थे, तो भगवान राम यहाँ आ नहीं सकते थे, इस वो तो जंगल जंगल उनको चलना था।
अच्छा, जंगल जंगल
तो नदी के उस पार में वहाँ जो सीता कुंड आज के समय बना हुआ है, सीता कुंड में बैठे हैं।
हाँ,
तो सीता कुंड में वहाँ बैठे हैं और कहें कि भाई समय हो गया है और हम लोग इस रास्ते से जा रहे हैं, ये तीर्थ पितरों, पितरों का है, तो हम लोग अपने पितरों को पिंडदान देते चले, इस रास्ते से गुजर रहे हैं। तो, तो कहें कि बहुत बढ़िया विचार है हम लोगों का। तो कहें कि तो ठीक है, तो लक्ष्मण को भेज दिए हैं पिंड की सामग्री, जो आज भी लोग पिंड की सामान करते हैं, तो उसकी व्यवस्था के लिए।
चढ़ाते हैं।
और भगवान कहें कि तो हम फल फूल ले आते हैं जो पिंड में लगता है। उन्होंने कहा कि ठीक है, तो आप फल फूल ले आइए, तब तक हम सीता माता ने एक पार्थिव पूजा होती है जिसमें मिट्टी का शिवलिंग बनाते हैं,
अच्छा,
आज भी लोग बनाते हैं, लेडीज लोग। तो शिवलिंग बनाते थे, तो वो कहें कि ठीक है, तो हम नित्य अपने पूजा पाठ कर लेते हैं। तो उन्होंने मिट्टी का शिवलिंग बनाना प्रारंभ किया, स्नान वगैरह करके फल्गु नदी में।
बना
जब वो शिवलिंग बनाए तो शिवलिंग बिखर जाए। तो एक बार हुआ, दो बार हुआ, इसके बाद तो सीता माता ने कहा कि राक्षस की भूमि है, कोई ऊपरी हवा तो नहीं है। तो उन्होंने थोड़ा कड़े शब्दों में बोला कि भाई कौन सा ऐसा दुष्ट आत्मा है कि जो हमारे नित्य पूजा पाठ को भंग कर रहा है। तो आवाज आई कि नहीं, हम आपके शौरा हैं, तुम हमें पिंडदान दे दो। कहें तो पिंडदान हम कैसे दे दें, पिंडदान देने के लिए तो आपके पुत्र हैं, पुत्र का अधिकार है, और दोनों पुत्र आए हुए हैं, वो आपकी व्यवस्था में लगे हुए हैं, वो आकर देंगे। क्या इनकी नहीं, तब तक के लिए समय टल जाएगा, उससे हम लेंगे भी नहीं, इसलिए तुम हमें दे दो। कहें हमारे कोई सामग्री नहीं है। तो उन्होंने रेते का जो बालू है, बालू का उन्होंने पिंडदान दिया है और उन्होंने बालू का पिंडदान लेकर के स्वर्ग को प्राप्ति किए हैं। तो भगवान भी लौटे हैं, यहाँ इधर से लक्ष्मण जी भी लौटे हैं। तो कहा कि भाई ऐसी ऐसी घटना घटी है। तो कहा कि ऐसे कैसे हो सकता है, हम लोग के रहते तुम पिंडदान देंगे कैसे? कहीं नहीं, आपके पिताजी का ये आदेश हुआ, मैंने दे दिया।
हम्म।
यहाँ पर देखिए फल्गु नदी से मैंने रेते लिए हैं, इससे पूछिए। तो उससे पूछा गया तो डिनाई कर गई कि नहीं मैंने नहीं देखा।
अच्छा।
तो वो कहा कि पति के सामने पत्नी को झूठा बनना पड़ रहा है। तो उन्होंने वही क्रोध में आकर इसको श्रापित कर दिया है नदी को कि तुम गुप्त बहेगी, तेरे ऊपर जल नहीं होगा, तुम सूख जाएगी।
अच्छा।
तो इसीलिए नदी सूखी रहती थी,
सूखी रहती थी।
सूखी एकदम सूखी रहती थी। बरसात आता था पानी सुबह या शाम तक थोड़ी थोड़ी होते, दो चार रोज आठ रोज में।
हम्म।
बरसात भर भी समझ लीजिए कि बरसाती नदी थी, बरसात में ही पानी होती थी, ऐसे पानी इसमें नहीं होता था, सूखा ही रहता था। गौ को वहाँ पर थी तो गौ को कहा कि इसने भी देखी है, इससे पूछिए। तो गौ ने भी झूठ बोल दिया कि अगर भगवान करते तो आटे का करते या खोए का मावे का करते, फल का करते, तो हमें पिंड के बाद गौ को ही गौवे या फलगुए में गर्भ में दिया जाता है तो हमें मिलता खाने को, हमें क्या मिला, इन्होंने तो रेते का कर दिया, उसने भी झूठ।
मना कर हम्म। हम्म। हम्म।
इसलिए गौ की पूंछ पकड़ के पूजा होती है, गौ की मुख की पूजा नहीं होती है।
नहीं
तो गौ ने भी झूठ बोल दिया, उसको भी श्रापित कर दिया कि भाई तेरा मुख का पवित्र रहेगा, तू तो भाई जननी है, सभी देवताओं तेरे शरीर में है, लेकिन तेरा मुख का पवित्र रहेगा। और ब्राह्मण था, पंडित था, उसने कहा कि तेरे को कभी संतुष्टि नहीं है।
नहीं
तुलसी था, अपने पूजन के लिए तुलसी रखे हुए थी, तो तुलसी ने भी डिनाई कर दिया, जा तेरे को जहाँ भी गंदी जगह में हुई तो बड़ी बड़ी झाड़ बन जाएगी, लेकिन जिस घर में तेरा पूजा सम्मान होगा वहाँ एक साल से अधिक नहीं रहेंगे। आप अपने घर में भी देखे होंगे कि साल के बाद वो पुरानी वाली सूख जाती है और नई वाली फिर निकल जाती है। तो इस तरह से है। तो फिर उसके बाद अक्षयवट जिसको बोलते हैं, जो बोहड़ का वृक्ष है, उसने कहा कि नहीं, सीता माता ने पिंडदान किया है, तो कहा जा तू अच्छा रहेगा, तेरा कभी विनाश नहीं होगा। तो महाप्रलय भी हुआ है, तो भगवान कृष्ण भगवान उसकी के पत्ते पर, बरगद के पत्ते पर ही आपको कहीं तस्वीर में देखा होगा, बांस बांस बांसुरी बांसुरी बजाते हुए फोटो मिलेगा आपको।
पाँच सौ पाँच सौ पहने रहते हैं।
तो वो उसका विनाश नहीं है बरगद का पेड़ का।
पंडित जी, ये सारे के सारे मतलब बहुत ऐतिहासिक है सब चीज़।
हाँ, कहते हैं।
हमारे साथ पंडित जी थे, तो पंडित जी ने खूब अच्छे से बताया यहाँ जो गया जी है, यहाँ की परंपरा, यहाँ के पिंडदान करने की परंपरा, यहाँ के विष्णु पद मंदिर का महत्व, यहाँ के फल्गु नदी का महत्व, सब अच्छे से पंडित ने बहुत अच्छे से जानकारी दी है।
हाँ,
कैमरामैन विनीत के साथ Dainik Savera, गया।
अच्छा अच्छा, नमस्ते।